नमस्कार दोस्तों, आपका अपने परिवार THE SPEED STUDY पर एक बार फिर से स्वागत है। एक बार जल्दी से सभी लोग लाइव आ जाइए दोस्तों और कमेंट करिए, एक बार जय हिंद लिखिए दोस्तों, जय हिंद लिखिए, फिर हम लोग शुरू करते हैं। और हम लोगों का आज का जो टॉपिक है उसी के आगे रेशियो प्रपोर्शन पार्ट टू। जी हाँ दोस्तों, रेशियो प्रपोर्शन पार्ट टू पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देखे होंगे दोस्तों, कल हम लोगों ने ये सारे प्रश्नों पर डिस्कस किया था। कल हमने जो है सारे क्वेश्चन बताए थे, जो क्वेश्चन कल छूटा था उसी के आगे हम लोग आज चर्चा करेंगे। कल हम लोगों का लास्ट क्वेश्चन यही था, पी प्लस, पी क्यू आर के बीच में तीन हज़ार आठ सौ पचास रुपये विभाजित किए गए। ठीक, तो ये प्रश्न हम लोगों ने कल देखा था दोस्तों। आज हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे। जैसा कि आप देख रहे होंगे क्या कह रहा है, लिखा है दोस्तों, एक मिनट रुक जाइएगा। ठीक है दोस्तों, कह रहा है कि दो हज़ार चार सौ तीस रुपए को तीन व्यक्तियों ए बी सी में विभाजित किया गया। ठीक है दोस्तों, ए में विभाजित किया गया, बी में विभाजित किया गया और सी में विभाजित किया गया। जैसा कि अगर उनके शेयर में क्रमशः पाँच रुपए, दस रुपए और पंद्रह रुपए कम हो जाते हैं। हमने दोस्तों बांटा कितना, हमने बांटा दोस्तों चौबीस सौ तीस रुपए। ठीक, हमने चौबीस सौ तीस रुपए बांटा। अगर इसमें से पाँच रुपए कम कर दिया जाए, इसमें से दस रुपए कम कर दिया जाए और इसमें से दोस्तों पंद्रह रुपए कम कर दिया जाए, ठीक, तो जब दोस्तों इसको कम कर देंगे हम तो हमारे पास टोटल कितना हमने कम किया, तो पंद्रह ये कम किया, दस ये कम किया, पच्चीस और पाँच ये कम कर दिया, अर्थात दोस्तों हमने तीस रुपए कम कर दिया, तीस रुपए कम कर दिया दोस्तों। तो जब तीस रुपए कम कर दिया तो इसके, इसका मतलब हुआ कि हमारे पास बचा कितना दोस्तों, हमारे पास बचा चौबीस सौ रुपये। अब कह क्या रहा है, कह रहा है कि शेष हिस्सा तीन अनुपाते चार अनुपाते पांच के अनुपात में होगा। जी हाँ दोस्तों, शेष जो हिस्सा है वो तीन अनुपाते चार और अनुपाते पांच के अनुपात में होगा। तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि ये जो चौबीस सौ है वो तीन रेशियो चार रेशियो पाँच के रेशियो में है। तो अब इसको आप निकाल सकते हैं एक यूनिट की वैल्यू क्या होगी कि नहीं। देखिए चार तीन सात, सात पाँच बारह, बारह यूनिट जो है, बारह यूनिट ये चौबीस सौ के बराबर है, यानी कि एक यूनिट आपका कितने के बराबर हो गया दोस्तों, दो सौ के बराबर हो गया। एक यूनिट आपका दो सौ के बराबर हो गया। तो इसका मतलब कि सी का पूछ रहा है, सी यही है दोस्तों, तो सी का है पाँच यूनिट, तो पाँच यूनिट का मतलब पाँच दूना दस, यानी कि एक हज़ार रुपये आपका ये हो गया। और अब सी का पूछा था दोस्तों, तो एक हज़ार रुपये तो हुआ आपका पंद्रह रुपये बांटने के बाद दोस्तों। तो जब एक हज़ार में पंद्रह जोड़ देंगे तो एक हज़ार पंद्रह यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों कमेंट करिए।
किसी को भी समस्या हो दोस्तों कमेंट करिए। Hello Ashish good morning, Devesh good morning, Pankaj good morning. सभी दोस्तों को जो है एक बार शेयर कर दीजिए आप लोग, ठीक, एक बार शेयर कर दीजिए। चूंकि क्लास तीन चार महीने से बंद थी जिसकी वजह से अभी बच्चे जुड़ नहीं पा रहे हैं, ठीक। तो जैसे ही सबके पास नोटिफिकेशन धीरे धीरे पहुंचेगी बच्चे जुड़ना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक। तो आप लोग इसको शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए, अगर अच्छा लगे तब, ना अच्छा लगे तो फिर रहने दीजिए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। कह रहा है कि उनतीस हजार नौ सौ साठ रुपये पचासी पुरुषों और महिलाओं में बांटा गया। सभी पुरुषों और महिलाओं को दी गई कुल राशि का अनुपात पंद्रह अनुपाते आठ है। प्रत्येक पुरुष और महिला को दी गई राशि का अनुपात पाँच अनुपाते चार है, ठीक दोस्तों। अच्छा ये बताइए, कह रहा है टोटल हम लोगों के पास पचासी पुरुष और महिला हैं, ठीक दोस्तों, और जो कुल राशि है वो पंद्रह अनुपाते आठ के अनुपात में बांटी गई, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो जो राशि है दोस्तों वो पंद्रह अनुपाते आठ के अनुपात में बांटी गई, ठीक, और पुरुष और महिला को दी गई राशि का अनुपात पांच अनुपाते चार है। दो चीज है दोस्तों, देखिए यहां पर इंग्लिश वर्जन थोड़ा देखिए, ईच मेल एंड फीमेल, यानी कि एक औरत एक आदमी को पांच अनुपाते चार के अनुपात में बांटा गया, ठीक दोस्तों। अच्छा ये बताइए, अगर मैं आपको पंद्रह रुपए दूं और बोल दूं कि पांच लोगों में बांट दीजिए या पांच रुपए एक व्यक्ति को दे दीजिए, तो इसका मतलब कि आपको संख्या पता करना हो कि कितने व्यक्ति थे तो आप पता कर लेंगे कि नहीं। ये हमारा था टोटल, जो हमारे पास टोटल देखिए सभी पुरुषों और महिलाओं को दी गई राशि, यानी कुल हमने पंद्रह रुपए बांटा और कित मतलब कि एक व्यक्ति को मैंने पांच रुपए दिया, तो इसका मतलब टोटल कितने व्यक्ति थे दोस्तों, तो पांच तिहाई पंद्रह, तीन व्यक्ति थे, आदमियों की संख्या तीन थी और औरतों की संख्या दोस्तों दो थी। समझ में आया कि नहीं? मैं डिवाइड कर रहा हूं दोस्तों, और डिवाइड क्यों कर रहा हूं भाई, चूंकि हमको पता है कि अगर हम कुल राशि में से एक व्यक्ति का घटा देंगे, एक व्यक्ति को दी गई राशि घटा देंगे, तो हमको ये पता चल जाएगा कि टोटल कितने लोग थे। तो इसीलिए दोस्तों अब ये पता चल गया कि तीन अनुपाते दो के अनुपात में लोग थे। तो टोटल दोस्तों पचासी थे भाई, पुरुषों और महिलाओं की संख्या टोटल कितनी थी, पचासी थी दोस्तों, और पचासी थी और अनुपात इनका तीन अनुपाते दो था, यानी कि पांच बराबर पचासी, तो एक बराबर हो गया दोस्तों सत्रह यूनिट के, ठीक। तो इसका मतलब एक बराबर सत्रह यूनिट के हो गया। तो कह रहा है पुरुषों की संख्या, तो पुरुषों की संख्या तीन है दोस्तों, तो तीन इंटू सत्रह कर देंगे तो सत्रह त्रिक इक्यावन, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। यानी कि एक पुरुष की संख्या कितनी हो गई दोस्तों, इक्यावन यूनिट हो गई। किसी को कोई भी डाउट हो दोस्तों बताइए, किसी को कोई भी डाउट हो दोस्तों बताइए।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगर दोस्तों समझ में आ रहा हो तो लाइक जरूर करिएगा, बताइए कमेंट करके बताइए दोस्तों समझ में आया कि नहीं। मुकुंद मुकुंद गुप्ता, ठीक है दोस्तों, विशाल परिहार, ठीक है, आ, समझ में आ गया, अच्छा है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपकी जो बोर्ड की क्लास है वो जल्द ही स्टार्ट होगी दोस्तों, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से शॉप खुल नहीं रही है, तो जिसकी वजह से कुछ सामान जो है मिल नहीं पा रहा है दोस्तों। ठीक, तो जैसे ही अवेलेबल होता है आपकी क्लास जो है बोर्ड पर स्टार्ट कर दी जाएगी। तब तक आप लोग इसी तरह समझते रहिए। क्या कह रहा है अगला प्रश्न देखिएगा। लिखा है दोस्तों, साठ छात्रों के एक वर्ग में 260 चॉकलेट वितरित किए जाने हैं। ठीक है दोस्तों, 60 छात्र हैं, 60 स्टूडेंट हैं, 260 चॉकलेट बांटना है। सभी लड़कों और सभी लड़कियों को दी जाने वाली चॉकलेट का अनुपात आठ अनुपाते पाँच है। ठीक है दोस्तों, जो सभी लड़के हैं और सभी लड़कियां हैं इनको आठ अनुपाते पाँच के अनुपात में बांटना है। ठीक है दोस्तों, फिर कह रहा है प्रत्येक लड़के और प्रत्येक लड़की को दी जाने वाली चॉकलेट की संख्या चार अनुपाते पाँच है। यानी कि टोटल लड़कों को आठ चॉकलेट देना है और लड़कियों को पांच चॉकलेट देना है। एक चॉकलेट की कीमत, एक चॉकलेट जो है मतलब कि एक व्यक्ति को चार चॉकलेट देना है, तो दोस्तों आठ चॉकलेट कितने लोगों को दिया जाएगा, अर्थात दो लोगों को आठ चॉकलेट दे देंगे आप। फिर अगर एक लड़की को पांच चॉकलेट देना है और आपने केवल पांच चॉकलेट दिया, तो इसका मतलब कितनी लड़की को दिया दोस्तों, एक लड़की को दिया। हमने किया क्या दोस्तों, भाग दे रहे हैं। मैं अगर कह दूं कि मेरे पास दोस्तों पच्चीस हजार रुपए है, पच्चीस हजार रुपए है और एक आदमी की कीमत पांच हजार है, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि टोटल कितने आदमी हैं तो आप बता सकते हैं कि नहीं दोस्तों। एक आदमी की कीमत पांच हजार है और मेरे पास टोटल पच्चीस हजार रुपए है, तो इसका मतलब एक आदमी को, मतलब टोटल आदमियों की संख्या कितना हो जाएगा दोस्तों, तो पचम पच्चीस पाँच हो जाएगा। यानी कि भाग देते हैं, आपको ये पता है। तो वही चीज दोस्तों हमने किया कि जो अनुपात निकल गया, दो अनुपाते एक का अनुपात निकल गया लड़के और लड़कियों का, और टोटल कितने दोस्तों, साठ छात्र हैं। देखिए लिखा है कि साठ छात्रों में, तो साठ छात्र हैं, इसका मतलब तीन बराबर साठ के, तो एक बराबर कितने का हो जाएगा दोस्तों, दो के, यानी कि दो बराबर कितना हो जाएगा, बीस दूना चालीस और एक बराबर बीस, यानी कि चालीस लड़के हैं दोस्तों और बीस लड़कियां हैं। यानी कि इनका अनुपात देखा जाए दोस्तों तो एक अनुपात दो के अनुपात में है। तो प्रश्न में देखिए संख्या अगर पूछता तो दोस्तों इस तरह करते, लेकिन संख्या नहीं पूछ रहा है दोस्तों, प्रतिशत पूछ रहा है। तो याद रखिएगा प्रतिशत वाले के लिए तो बहुत आसान है। प्रतिशत वाले में क्या रहता है कि जब आप अनुपात निकाल दीजिए तो उसी से आप डायरेक्ट प्रतिशत भी निकाल सकते हैं दोस्तों। जैसे अब एक अनुपात दो का अनुपात निकाला है तो कह रहा है कि लड़कों की संख्या लड़कियों से कितने परसेंट अधिक है, तो लड़कियां एक है दोस्तों, और ज़्यादा कितना है, ये एक ज़्यादा है, और एक बटे एक इंटू सौ, यानी कि कितने ज़्यादा है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट ज़्यादा है। लड़कों की संख्या लड़कियों से कितना ज़्यादा है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट ज़्यादा है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों कमेंट करिए। आशीष, पंकज, दिलीप, मोहित, आप सबका कमेंट हमको दिख रहा है दोस्तों, लेकिन जब पढ़ाने लगता हूं तो इसीलिए मैं कमेंट तब नहीं देखता हूं, ठीक। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चल, चलते हैं। कल वाली क्लास में दोस्तों कहीं भी अगर डाउट रहा करे तो आप हमारे TLIGRAM चैनल, जैसा कि मैंने बताया भी है, TLIGRAM चैनल जो हमारा है वो आ, आप लोग इंस्टॉल कर लीजिए, टेली उसी पे आपको पीडीएफ मिल जाया करेगी, THE SPEED STUDY करके है। तो TLIGRAM चैनल पर भी अगर आप जुड़े हुए हैं तब भी आपको वहां से जो है आपको पीडीएफ मिल जाएगी, या फिर व्हाट्सएप ग्रुप पे है तो वहां से भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। साइंस म्यूजियम का प्रवेश टिकट नौ अनुपाते ग्यारह के अनुपात में बढ़ाया जाता है। ठीक है दोस्तों, जो टिकट था, जैसे किसी भी अगर आप म्यूजियम में, किसी भी सिनेमा हॉल में जब आप जाते हैं तो वहाँ पे टिकट लगता है दोस्तों। तो टिकट जो है वो बढ़ाया गया नौ अनुपाते ग्यारह के अनुपात में, मतलब अगर पहले नौ रुपये कीमत रही होगी तो अब दोस्तों ग्यारह रुपये हो गई कीमत। ठीक, अब अगर दोस्तों किसी भी चीज़ का दाम बढ़ता है तो उसका यूज जो है दोस्तों कम हो जाता है। ठीक, अगर दाम बढ़ता है दोस्तों तो उसका यूज क्या होता है, कम हो जाता है। तो कह रहा है जिसके कारण सत्रह अनुपाते तेरह के अनुपात में लोगों की संख्या घट गई, यानी कि लोगों की संख्या पहले जो है अगर सत्रह थी, पहले अगर सत्रह थी तो अब दोस्तों कितनी रह गई, तेरह रह गई। ठीक है दोस्तों, फिर कह रहा है कि नया दैनिक संग्रह क्या है अगर मूल वृद्धि पहले दैनिक सत्र से इतना रुपए था। ठीक है दोस्तों, अच्छा ये बताइए, अगर आप, अगर आपका टिकट, प्रवेश टिकट नौ अनुपात ग्यारह के अनुपात में बढ़ाया गया दोस्तों, अगर नौ रुपए टिकट था, ठीक, सुनिएगा दोस्तों, अगर नौ रुपए में टिकट था, सत्रह लोगों ने टिकट खरीदा दोस्तों, तो इसका मतलब टोटल आपके पास कितना रुपए आ गया दोस्तों, तो सत्रह गुणे नौ कर देंगे यही तो। अगर मैं कह दूं कि पाँच रुपए एक टिकट का मूल्य है और आप बीस लोगों को बांट दीजिए तो इसका मतलब कि बीस पंचे कितना हो गया, सौ रुपए हो गया। तो उसी तरह दोस्तों सत्रह और इंटू नौ करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, सत्रह नवैया। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हमको पता है कि क्या हो जाएगा सत्रह नवैया दोस्तों, चूंकि होता क्या है कि एक सौ तिर-, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन कर देंगे, तो अब एक सौ तिरपन, सत्रह नवैया एक सौ तिरपन दोस्तों होगा क्या आगे देखिए, जैसे अब इसमें कह रहा था कि शुरू में तो ग्यारह रुपए था कीमत जब बढ़ाया तब, और लेकिन लोगों की संख्या घट गई तो वो तेरह हो गई, ठीक। तो अब इसका मतलब कि ग्यारह इंटू तेरह कर देंगे दोस्तों। तो हमने कहा जब भी ग्यारह से किसी चीज़ में गुणा होता है तो आप क्या करेंगे, तीन, फिर तीन एक चार और फिर एक, एक सौ तैंतालीस आ जाएगा। तेरह का नाम तेरह तीन हासिल लगे एक, तेरह का नाम तेरह चौदह, वैसे भी हो गया। अब देखिए दोस्तों, कह रहा है कि पहले जो मूल्य वृद्धि से पहले दैनिक संग्रह था वो अड़तीस सौ पचास रुपये था, ठीक। पहले जो संग्रह था वो अड़तीस सौ पचास रुपये था, तो इसका मतलब पहले हमारा एक सौ तिरपन रुपये है और ये एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन ना होकर के कितना है दोस्तों, अड़तीस दो सौ पचास है, ठीक, अड़तीस दो सौ पचास है दोस्तों। इसका मतलब अड़तीस दो सौ पचास हमारा क्या हो जाएगा, अड़तीस दो सौ पचास हमारा, इसका देखेंगे कितना गुना है, तो देख रहे हैं दोस्तों दो बार तो हमारा सीधा सीधा चला जाएगा, एक सौ तिरपन दूना दो सौ मतलब तीन सौ छः हो जाएगा। फिर देखिए अर्थात 250 गुना हो जाएगा, ठीक दोस्तों, कितना हो जाएगा, 250 गुना हो जाएगा। अब जब इतना का 250 गुना हुआ तो कह रहा है कि हमको निकालना क्या है कि नया दैनिक संग्रह अर्थात जो 143 है, 143 यूनिट कितने के बराबर होगा दोस्तों, तो गुणे 250 कर दीजिए तो एक जीरो तो हमारा हो ही जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर की पाँच हासिल लगे सात, पच्चीस चौको सौ दोस्तों, तो एक सौ सात दस और पच्चीस इक्यानवे पच्चीस दस दोस्तों पैंतीस सात सौ पचास, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। कहीं कोई दिक्कत है तो बताइए दोस्तों, समझ में आया कि नहीं? पहले ये बताइए समझ में आया कि नहीं सबको? भाई हमने क्या कहा, हम उसमें लिखा है दोस्तों कि एक व्यक्ति, अगर एक व्यक्ति को आप टिकट बेचते हैं तो आपको नौ रुपए मिल रहा था पहले, फिर बाद में जब आपने दाम बढ़ा दिया तो एक व्यक्ति से आपको ग्यारह रुपए मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों अगर दाम बढ़ गया तो लोगों की संख्या कम हो जाएगी, पहले सत्रह लोग खरीदते थे अब तेरह लोग खरीदते हैं। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर हम, अगर हम दोस्तों इनकम की बात करें तो एक सौ तिरपन रुपए कैसे हुआ, नौ इंटू सत्रह कर दिए, उसी तरह ग्यारह इंटू तेरह कर दी तो एक सौ तैंतालीस, लेकिन ये एक सौ तिरपन नहीं मिल रहा था दोस्तों, ये हमको मिल रहा था कितना, ये हमको मिल रहा था दोस्तों अड़तीस हजार दो सौ पचास। तो वही चीज कर दिए दोस्तों, तो अर्थात कितना आ गया, ये आ गया आंसर। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए। अगले प्रश्न पर चलते हैं। देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, अगला नियम आ गया दोस्तों, तो अगर आप लोग कहें तो ये नियम हम लोग कल चर्चा करें दोस्तों, ठीक। ये नियम जो है, अगला नियम है आय पर आधारित है, ठीक। तो कल जो है ये टॉपिक रेशियो एंड प्रोपोर्शन का जो सेकेंड टॉपिक है, उसके बाद एक टॉपिक और रह जाएगा आपका, तो अर्थात दो वीडियो भी इसका और आपको बताऊंगा मैं। कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए, पीडीएफ आपके उस पर शेयर कर दी गई है, आप वहां से भी इसको देख सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद, मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर करिएगा, ठीक। तो जय हिंद दोस्तों, एक बार सभी लोग जय हिंद करिए। आशीष, दीपक, पंकज, मुकुंद, जय हिंद दोस्तों, ठीक। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।